हेलो my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल Current study पर स्वागत है। दोस्तों, हम बात करेंगे polytechnic first semester electrical branch student के सिलेबस के बारे में। अगर आप अदर ब्रांच के स्टूडेंट हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए भी सिलेबस कंप्लीट किया जाएगा और इसी चैनल पर आपको इन सभी सब्जेक्ट के वीडियो भी प्रोवाइड की जाएगी। तो इसके लिए आप चैनल से आप अभी सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हैं। चलिए दोस्त, मैं आपको सिलेबस के बारे में डिटेल में यहाँ पर बताना चाहूँगा, उसके बाद आगे इन्फॉर्मेशन आपको देता हूँ। फिर से मैं कहना चाहूँगा, आप अदर ब्रांच के स्टूडेंट हैं इलेक्ट्रिकल छोड़कर, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, आगे आपका सिलेबस और वीडियो आपको भी चैप्टर वाइज देखने को यहाँ पर मिलेगी। चलिए सिलेबस बताते हैं। देखिए दोस्त, इस पीडीएफ के माध्यम से कैसे आपको इसको डाउनलोड करना है ये वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, पहले मैं आपको सिलेबस बता। दोस्तों, आपको स्क्रॉल करते ऐसे नीचे आपको आते आना है और जब आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको पहले ही यहाँ पर मिल जाएगा फर्स्ट सेमेस्टर का सिलेबस। फर्स्ट सेमेस्टर में कौन कौन से सब्जेक्ट है, इसके बाद आपके कौन कौन से टॉपिक है उसको भी मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए, फर्स्ट सेमेस्टर के अगर आप स्टूडेंट हैं इलेक्ट्रिकल ब्रांच के, तो सबसे पहला आपका सब्जेक्ट है कम्युनिकेशन स्किल फर्स्ट। ये आपका इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट पहला है कम्युनिकेशन स्किल फर्स्ट। नेक्स्ट आपका सब्जेक्ट है दोस्त Applied Mathematics first. Okay, next आपका दोस्त यहाँ पर है आपका Applied Physics फर्स्ट। तीन सब्जेक्ट आपके यहाँ पर इंक्लूड हुए, communication skill first, applied mathematics first, applied physics first. उसके बाद नेक्स्ट है आपका दोस्त Applied Chemistry. ओके, नेक्स्ट इसके बाद आपका Engineering Drawing फर्स्ट, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये सभी आपको जितने भी सब्जेक्ट देख रहे हैं इसी चैनल पर आपको वीडियो प्रोवाइड की जाएगी। ऑलरेडी मैंने बहुत से पहले इसके टॉपिक के सभी वीडियो प्रोवाइड भी की है। आप मैथमेटिक्स का वीडियो आप जाकर प्लेलिस्ट पर देख सकते हैं। और भी आगे मैं आपको यहाँ पर चैप्टर वाइज कंप्लीट करूंगा, आप बिल्कुल परेशान बिल्कुल नहीं होइएगा। बेसिक ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इसका नेक्स्ट सब्जेक्ट है। और लास्ट आपका दोस्त है आपका जनरल वर्कशॉप प्रैक्टिस। तो ये तो आपका बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, आपका यहाँ पर वर्कशॉप में प्रैक्टिस होता है, मतलब आपको यहाँ पर वर्कशॉप करना होता है, ये इंपॉर्टेंट है, ना कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर आपके बुक से रिलेटेड। इसमें आपको प्रैक्टिकल से आ, कह सकते हैं कि वर्कशॉप का एक आ, फाइल टाइप आपको बनाना होता है, ठीक है। लेकिन ये सभी जो आप सब्जेक्ट देख रहे हैं इसके आपके एग्जाम कराए जाएंगे। Communication skill first, applied mathematics first, applied physics first, applied chemistry और Engineering Drawing फर्स्ट और आपका बेसिक ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये सभी सब्जेक्ट यहाँ पर आपको इंक्लूड किए। अब दोस्त, जैसे आप किसी एक सब्जेक्ट के अंदर के टॉपिक को देखना चाहते हैं तो सिंपली आप जैसे Applied Mathematics फर्स्ट का देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको इस सर्च बार पर सर्च करना है। अभी ये पीडीएफ को कैसे आपको मिलेगा, डाउनलोड करना है, मैं भी आपको बताने वाला हूं, तो आप वीडियो लास्ट तक देखिएगा। तो यहाँ पर सर्च बार पर आपको सिंपली सर्च करना है अप्लाइड मैथ, ठीक है। तो यहाँ पर हम सर्च करते हैं अप्लाइड, फिर आप यहाँ पर मैथ, या फिर आप पूरा लिख सकते हैं मैथमेटिक्स, आप पूरा यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है, Applied Mathematics.
यहाँ पर Applied Mathematics आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों सेकंड सेमेस्टर के जो स्टूडेंट होंगे उनका Applied Mathematics सेकंड लगता है। तो यहाँ पर बस आपको क्या करते जाना है, अपना देखने के लिए यहाँ पर इसको बढ़ाते जाना है। तो यहाँ पर हम इसको आगे बढ़ाते जाते हैं तो आपका सब्जेक्ट यहाँ पर देखने को आपको मिल जाएगा। इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, देखिए आप यहाँ पर बढ़ाते जाइए। ओके, यहाँ पर जब आप पढ़ाते जाएंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा Applied Mathematics फर्स्ट। आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस Applied Mathematics फर्स्ट के अंतर्गत जो चैप्टर हैं वो यहाँ पर इंक्लूड किए गए हैं। तो आप पेज नंबर यहाँ पर कह सकते हैं सत्रह पर आपको देखने को मिलेगा। इसमें आप देखिए आपको नीचे करते जाना है। अब यहाँ पर डिटेल्स कंटेंट अर्थात कितने इसमें चैप्टर हैं वो आपको इंक्लूड किया गया है। पहले यहाँ पर अलजेब्रा फर्स्ट के अंतर्गत आपको सीरीज एपी और जीपी अर्थात जो श्रेणी जिसे कहते हैं, और ये बहुत से स्टूडेंट का ये भी कमेंट आता है या कहते हैं कि सर क्या ये सभी इंग्लिश में वहाँ पर पॉलिटेक्निक में पढ़ाए जाएंगे। मेरे दोस्त आपको इंग्लिश नहीं, वहाँ पर सारी टोटल बुक्स आपको हिंदी में पढ़ाई जाती है। अगर आप इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो ये आपको डिपेंड करता है, आप पढ़ सकते हैं। क्योंकि कुछ स्टूडेंट जब सीबीएसई बोर्ड से स्टूडेंट एडमिशन लेते हैं तो हिंदी उन्हें पढ़ना बहुत दिक्कत होती है। तो ये कह सकते हैं कि वो इंग्लिश मीडियम में पढ़ सकते हैं, लेकिन वहाँ पर जो चीज़ें पढ़ाया जाता है, समझाया जाता है, वो हिंदी में ही समझाया जाता है। मैक्सिमम कॉलेज की बात हम कर रहे हैं। चलिए सीरीज में एपी जीपी और यहाँ पर ये सारी चीज़ें हो गई। मैं आपको हिंदी और इंग्लिश मिक्स करके पढ़ाऊंगा, आप बिल्कुल परेशान नहीं होइएगा। सारी चीज़ें मैं आपको थोड़ा मिक्सअप पढ़ाऊंगा जिससे सभी स्टूडेंट को सारी चीज़ें समझ में आएगी। चलिए अलजेब्रा फर्स्ट में आपका बाइनोमियल थ्योरम हो गया, यहाँ पर elementary property of determinant order two और थ्री का ये हो गया, और आपका यहाँ पर कह सकते हैं क्रैमर नियम या फिर क्रैमर रूल जो है आपका पाँच नंबर का क्वेश्चन आपके फर्स्ट सेमेस्टर में पूछा जाता है, तो इसलिए सारे टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट आपका दोस्त अलजेब्रा सेकंड के अंतर्गत आपका वेक्टर अलजेब्रा है, जिसमें डॉट और क्रॉस प्रोडक्ट या स्केलर वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट के अंतर्गत बात की गई है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर टॉपिक है कॉम्प्लेक्स नंबर। कॉम्प्लेक्स नंबर में आपके बहुत से टॉपिक इंक्लूड किए गए हैं, ठीक है, इसको आपको देखना है, जैसे डिमाइवर थ्योरम आपका हो गया, ठीक है, एप्लीकेशन इन सॉल्विंग अलजेब्रा के माध्यम से सॉल्व करना है, ये सारे टॉपिक आपको कंप्लीट कराए जाएंगे। नेक्स्ट आपका इसमें टॉपिक है दोस्तों ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री के अंतर्गत रिलेशन बिटवीन साइड एंगल अर्थात भुजा और कोण में क्या आपका संबंध होता है ये आपका आता है, और इनवर्स ट्रायंगुलर फंक्शन या सिंपल केस ओनली आपको इसमें बताना है इनवर्स सर्कुलर फंक्शन का, ये ट्रिग्नोमेट्री का। नेक्स्ट आपका दोस्तों डिफरेंशियल कैलकुलस फर्स्ट के अंतर्गत है आपका function, limit, continuity, function and their graphs, range, domain, ये सभी सारी चीजें इसमें इंक्लूड की गई हैं। चलिए इसमें मेथड ऑफ यहाँ पर आपको, अ, डेरिवेटिव और आपको trigonometry function, exponential function, function of function, logarithm differentiation, differentiation of inverse trigonometric function, differentiation of implicit function, ये सभी इसमें आप बिल्कुल परेशान नहीं होगा। मैं एक एक टॉपिक का एक एक आपको पॉइंट वाइज बताऊंगा, कोई भी आपको परेशानी नहीं होगी। ये आपका 50 नंबर का पेपर आता है मेरे दोस्त, आपको बहुत अच्छे से सारी टॉपिक को कंप्लीट कराऊंगा, बहुत ज़्यादा अच्छा आप नंबर प्राप्त करेंगे। मैं मैंने पिछले आ, कह सकते हैं पिछले ईयर्स के जो स्टूडेंट थे उन्हें पता है कितने अच्छे से सारे टॉपिक को मैंने कंप्लीट किया था। चलिए लास्ट आपका दोस्त यहाँ पर है डिफरेंशियल कैलकुलेशन सेकेंड। इसमें आपका हायर ऑर्डर डेरिवेटिव्स और लेबनीज थ्योरम विदाउट प्रूफ, अर्थात प्रूफ नहीं करना, एक लेबनीज थ्योरम इसके अंतर्गत है, लेबनीज थ्योरम, और यहाँ पर सिंपल एप्लीकेशन इसका है। फाइंडिंग टेंजेंट नॉर्मल या फिर कह सकते हैं point of maxima minima, increasing decreasing function, rate, measure velocity, acceleration, error and approximation, ये सारे टॉपिक इसमें इंक्लूड किए गए हैं। इसी प्रकार आप अदर सब्जेक्ट का भी देख सकते हैं, जैसे Applied Mathematics 1st है, इसी प्रकार आपका Applied Physics 1st भी है, तो आप यहाँ पर सर्च बार पर सर्च कर सकते हैं सिंपली अप्लाइड, Applied Physics, यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं दोस्त Applied Physics. Applied Physics आप सर्च करिए या फर्स्ट आप ऐसे सर्च कर दीजिए, आपके सामने आपके इंटरफेस पर आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो यहाँ से आप आगे बढ़ाते जाइए, आपके सामने आ जाएगा। Applied Physics 1st में आप देख सकते हैं, अंदर टॉपिक आप देखेंगे तो यूनिट एट डायमेंशन है, ठीक है। पहला टॉपिक है यूनिट डायमेंशन में आपका बहुत सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड किया गया है, इसको आप देखेंगे धीरे धीरे समझेंगे। अभी वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा कैसे आपको डाउनलोड करना है इस पीडीएफ को। आप यहां पर देख सकते हैं फोर्स एंड मोशन इसमें टॉपिक है, okay. Force and motion, force मतलब बल और गति के अंतर्गत जितने टॉपिक हैं सारे टॉपिक आपको पढ़ने होंगे। वर्क पावर एनर्जी एक इंपॉर्टेंट चैप्टर हो जाता है। नेक्स्ट आपका दोस्त रोटेशनल मोशन है। ये सारी आपको जितने भी चैप्टर आप देख रहे हैं सब हिंदी में देखने को मिलेगा, इसको देखकर आप घबराइए नहीं गा। आपको हिंदी में जो बुक्स आपको मिलेगी वो हिंदी में मिलेगी, आपको सारी टॉपिक हिंदी इंग्लिश में आपको देखने को मिल जाएगी। Motion of planet and satellite, ठीक है, ये आपका हो गया। और आपका यहाँ पर कह सकते हैं एक आपका फिफ्थ नंबर पर ये हो गया है मोशन ऑफ प्लानेट्स। उसके बाद सिक्स नंबर पर जो आपका है प्रॉपर्टी ऑफ मैटर, अर्थात आपकी क्या हुई है दोस्त, प्रॉपर्टी ऑफ मैटर, पदार्थ के जो गुण हैं ये आपका है। लास्ट चैप्टर है हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स, ठीक है, उष्मा उष्मागतिकी का ये जो नियम है उससे रिलेटेड ये सभी टॉपिक इसमें इंक्लूड किए गए हैं। जैसा आप यहाँ पर देख सकते हैं कार्नोट चक्र, एप्लीकेशन ऑफ वेरियस सिस्टम, ठीक है, मतलब इसमें आपको थर्मोडायनेमिक्स से रिलेटेड बात की गई। तो सेवन चैप्टर इसमें आपके फिजिक्स में जैसा कि हमने दिखाया, इसी प्रकार से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलते हैं, मैं आपको यहाँ पर पीडीएफ डाउनलोड करना बताऊंगा। उससे पहले यही कहूंगा दोस्त कि आप टेलीग्राम का अगर आप यूज करते हैं तो टेलीग्राम पर सर्च कर लीजिएगा Current study, ओके। अगर नहीं करते हैं तो यूज करिए, जिसका आपको आगे बेनिफिट मिलेगा। मैं आपको आगे पीडीएफ या फिर इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको वहाँ पर प्रोवाइड करता रहता हूँ। Current study आपको सर्च करिए, लेकिन टी और एस के बीच बिल्कुल स्पेस नहीं रखिएगा। इसको सर्च करिएगा टेलीग्राम पर, वहां पर आपको टेलीग्राम पर सर्च करके आपको इसको ज्वाइन कर लेना है, जिससे आपको वहां पर आपको और सारी चीज़ें इंक्लूड करूंगा। चलिए अब आपको यहां पर ये चीज़ पता चल गया। अब मैं आपको बता देता हूं किस प्रकार से यहां पर आपको यहां पर किस प्रकार से आपको करना है। दोस्तों गूगल पर सिंपली आना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है बीटीयूपी। आपको सिंपली सर्च करना है बीटीयूपी के official website पर आना है, B T U P dot A C dot in. Okay, इसको आप सर्च कर दीजिएगा। जैसे ही सर्च करेंगे इस प्रकार से आपके सामने इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। ठीक है, ये ओपन हो रहा है, ये ओपन हो गया। Board of technical education Uttar Pradesh Lucknow. इसके मद्देनजर आप यहाँ पर नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको पहले ही ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा सिलेबस। सिलेबस पर आपको यहाँ पर सिंपली क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर आप सिलेबस पर क्लिक करते हैं तो आपको बहुत से ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो पहला जो है revised syllabus effective from July 1920, ये पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट इंटरफेस में आपके सामने सारे सब्जेक्ट, सारे कह सकते हैं ब्रांचेस के सिलेबस आपको देखने को मिल जाएंगे। एक यहाँ पर इंपॉर्टेंट समझिएगा, यहाँ पर जब आपको सिलेबस देखने को मिलेगा, जैसा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का आप देख सकते हैं, ये आप यहाँ पर देख पाएंगे six semester diploma course in electrical engineering. तो मेरे दोस्त इसको डाउनलोड करने के बाद जो अभी हम आपको पीडीएफ दिखा रहे हैं तो वही पीडीएफ है। इसको जब डाउनलोड करेंगे तो फर्स्ट सेमेस्टर से लास्ट मतलब थर्ड थर्ड मतलब सिक्स सेमेस्टर तक जो स्टूडेंट है इलेक्ट्रिकल के, वो सारे सिलेबस इसमें इंक्लूड है। तो इसको डाउनलोड करके वहाँ पर सर्च करके आसानी से आप देख सकते हैं। बस इसी को आप डाउनलोड कर लीजिए। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे, जैसे हम देखिए क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। ठीक है, इस डाउनलोड पर आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा। चूंकि मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है तो इसका कोई मतलब है नहीं। तो आप इस प्रकार से डाउनलोड कर लीजिए, आगे देख लीजिए। और आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में आप बताइए। आगे आने के वीडियो, आगे जो आपके सब्जेक्ट हैं mathematics, physics, chemistry, communication skill, engineering drawing, सारे सब्जेक्ट के आपको वीडियो इस चैनल पर देखने को मिलेंगे। तो चैनल को आप सपोर्ट कीजिए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा आपको वीडियो प्रोवाइड किया जा सके। धन्यवाद।